Hi friends, I am Bhagyashree, welcome to cook with Shagun. तो फ्रेंड्स, लॉकडाउन चल रहा है तो बेकरी अभी सब बंद है, तो अब cake लाए कहाँ से? तो आज हम बनाएंगे एकदम सिंपल वाली oreo cake. इस cake में हम बेकिंग सोडा या Eno का कोई यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो चलिए हम बनाते हैं अपनी ये सिंपल वाली oreo cake. सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे जो लाल रंग का बटन है सब्सक्राइब का, उस पर ऊपर क्लिक करिए और उसके बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी प्रेस करिए, जिससे क्या होगा कि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए हम cake बनाते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में मैंने नमक डाला है। ये नमक मैंने तीन चार बार यूज़ किया है बेकिंग में, तो इसको मैंने कढ़ाई में ऐसे फैला दिया है। उसके ऊपर एक मैंने स्टैंड भी रखा है। ये स्टैंड स्टैंड पे ही हम हमारी cake को बेक करेंगे। उसके बाद मैंने एक थाली ली है और उसको ढक दिया है। और अब हम इसको क्या करेंगे, प्रीहीट करेंगे। पंद्रह मिनट तक उसको प्रीहीट करेंगे और गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। तो दूसरे साइड चलते हैं। मैंने यहाँ पे oreo के जो छोटे तीन पैकेट आते हैं बिस्किट के, वो लिए हैं, जिसमें पंद्रह बिस्किट है तीनों पैकेट में। तो हम इस पैक सारे बिस्किट को एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसके बाद मैं यहाँ पे इसका एक फ़ाइन पाउडर बना बना लूँगी, because यहाँ पे हम मैदे या गेहूं के आटे का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे बिस्किट से ही cake बनाने वाले हैं। तो मैंने सब बिस्किट इसमें ट्रांसफ़र कर लिए हैं। बिस्किट का पाउडर एकदम तैयार हो चुका है। तो अब हम इसको एक मिक्सी बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि हमें अब इसका एक बैटर बनाना है। तो उसके पहले मैंने क्या किया है, जो cake टिन आप यूज़ करने वाले हो उसको आप ऑयल या बटर से उसको ग्रीस कर लीजिए। इससे क्या होगा कि हमारी cake जब बेक होगी तब वो नीचे चिपकेगी नहीं। तो उसके लिए आप ऑयल का भी, तेल का भी यूज़ कर सकते हो और या बटर का भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बाउल में जो बिस्किट पाउडर था उसको डाल दिया है। इसमें मैंने वन फोर्थ कप मिल्क लिया है। हमें ठंडा नहीं चाहिए, दूध हमें एकदम रूम टेम्परेचर वाला लेना है यहाँ पे। और दूध को दूध को अच्छी तरह से हम ये बिस्किट पाउडर में उसको मिला लेंगे, उसका एक अच्छा सा बैटर बना लेंगे। और हमें ये बैटर पतला भी नहीं चाहिए और थिक भी नहीं चाहिए, मीडियम थिक कंसिस्टेंसी वाला हमें ये बैटर बनाना है। तो आप धीरे धीरे करके उसको उसमें दूध डालिए और इसको मिक्स करिए।
तो हमारा ये परफेक्ट बैटर एकदम रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, बिकॉज़ यहाँ पे हम कोई भी बेकिंग सोडा या Eno का उपयोग नहीं कर रहे हैं इसीलिए। और बेकिंग पाउडर के ऊपर मैंने एक चम्मच दूध डाला है, इससे क्या होगा कि हमारा बेकिंग पाउडर है वो एक्टिवेट हो जाएगा। अब हम इसको एक मिक्स देंगे, बट हमें इसको धीरे से ही मिक्स करना है, इसको स्पीड में मिक्स नहीं करना है। कट एंड फोल्ड मेथड से हम इसको मिक्स करेंगे। उसके बाद हमने जो ग्रीस किया हुआ cake टिन था उसमें हमारा ये cake का बैटर है वो हम डाल देंगे। अब हम इस टिन को चार से पाँच बार हमको इसको टैप करेंगे। इससे क्या होगा कि अंदर कोई भी एयर बबल्स होंगे तो वो निकल जाएगा। टैप करने के बाद हम हमारी जो प्री हीट कढ़ाई थी उसमें हम cake टिन को रख देंगे और उसको फिर से ढक देंगे और उसके बाद हम इसको cake को बेक होने के लिए रखेंगे। 25 से 30 मिनट तक उसको रखिए। सबसे पहले आप मीडियम फ्लेम रखिए पंद्रह मिनट तक। उसके बाद हम पंद्रह मिनट और उसको लो फ्लेम पे पकाएंगे। 30 मिनट के बाद हमारी cake पक चुकी है। मैंने उसको बीच में दो बार चेक किया था कि बीच में से वो कच्चा है या पक चुका है, बट हमारा cake एकदम बिल्कुल बेक हो चुका है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, कढ़ाई में से निकाल लेंगे और उसको आधे घंटे के लिए थोड़ा ठंडा होने पे रख देंगे। आधे घंटे के बाद हम इसको क्या करेंगे, चाकू की मदद से हम cake को डिमोल्ड करेंगे। जब भी cake डिमोल्ड करते हैं तब हम ऊपर से उसको ऐसे टैप करते हैं। इससे क्या होगा कि हमारा जो cake हो वो इजीली डिमोल्ड हो जाएगा। तो देख सकते हो आप हमारा ये cake कितना स्पॉन्जी और सॉफ्ट बना है और देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो cake को हम ऊपर से डेकोरेट करने के लिए यहाँ पे मैंने मिल्क कंपाउंड लिया है, आप मिल्क चॉकलेट भी ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने आधा कप मिल्क कंपाउंड लिया है, उसको मैंने थर्टी सेकंड के लिए माइक्रोवेव किया है और उसके बाद मैं इसको एक मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैं और इसको ट्वेंटी सेकंड के लिए उसको माइक्रोवेव करूँगी और ट्वेंटी सेकंड के बाद इसको फिर से मैं चला लूँगी। और उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी तक हमारा जो चॉकलेट है वो मेल्ट नहीं हुआ है, तो मैं इसको दस सेकंड और माइक्रोवेव करूँगी।
हम इसको क्या करेंगे, दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही हम उसको रहने देंगे। तो ये हमारा चॉकलेट एकदम बिल्कुल अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। तो देख सकते हो आप हमारा चॉकलेट कितना अच्छा मेल्ट हुआ है और एकदम शाइन भी आ रहा है इस चॉकलेट। अब हम इसको cake के टॉप पर उसको फैला देंगे। तो हम धीरे धीरे करके चॉकलेट, मेल्टेड चॉकलेट को cake के ऊपर डालेंगे और उसको चम्मच की मदद से या स्पैचुला की मदद से उसको फैला लेंगे। बस हम cake को बहुत ही ऐसे नहीं डेकोरेट कर रहे, हम एकदम सिंपल तरीके से इसको डेकोरेट कर रहे, सब सिर्फ चॉकलेट से ही इसको कर रहे हैं, क्योंकि लॉकडाउन में हमें whipping cream वो सब मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हम ऐसे ही सिंपल तरीके से उसको डेकोरेट करेंगे। आपके घर में कोई भी बर्थडे हो या एनिवर्सरी हो, कोई भी छोटा सा ऐसे फंक्शन हो, तो आप ऐसे cake सिंपल बना सकते हैं। और उसको मैंने और अच्छा दिखे इसीलिए मैंने क्या किया है कि जो चॉकलेट स्प्रिंकल थे मेरे पास, मैंने उसको डेकोरेट किया है। इससे कि क्या होगा कि हमारा जो cake है उसका लुक बहुत ही अच्छा दिखेगा। हमारा oreo cake एकदम बिल्कुल रेडी है और बहुत ही यमी दिख रहा है। यहाँ पे मैंने वाइट एडिबल बॉल ली है, इससे मैं इसको डेकोरेट कर रही हूँ बीच में। आपके पास ना हो तो आप नहीं करो तो भी अच्छा है, कोई बात नहीं है। और मैंने यहाँ पे उसको पंद्रह मिनट के लिए फ्रीज़ में रख दिया था, उसके बाद मैं इसको कट कर रही हूँ। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी था। आप इसी cake को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करिए और देखिए कि cake कैसा बन रहा है और आपके सबको घर में बहुत ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में उसको शेयर कीजिए।
अच्छा लगेगा।
और वीडियो देखने के लिए थैंक यू.